ये हाथ हमको दे दे ठाकुर।
मेरा लौड़ा ले, लौड़ा लो ना मेरा।
Plenty mistakes in Sholay.
Veeru, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस बेल को दबा के
सब्सक्राइब कीजिए Sins Finder को और इस घंटे को दबाएं ताकि हम आपको ऐसी ही मोर वीडियोस दिखाएं। क्यों यार इस बंदे का खुदकुशी का मूड क्यों बन गया? यहाँ कहीं से ऐसा लग रहा है कि इसने इसको फेंका है।
नहीं।
और इसको अचानक याद आया, यार मुझे तो गोली लगने की एक्टिंग करनी थी, अब इससे क्या हो गया? और इसको भी खड़े खड़े नींद आ गई। और फिर ठाकुर साहब की मदद करके डाकुओं को मारने के लिए जय और वीरू बोलते हैं,
थानेदार साहब अभी भी वक्त है, सोच लीजिए।
अरे बाबा नहीं, मतलब उससे खोल लेते ना, अगर ये गोली इनमें से किसी एक के सर्वर में घुस जाती फिर तो और मुश्किल हो जाती।
लेकिन भागने की कोशिश मत करना।
वाह, इन्हें आजाद करने के बाद बोल रहा है भागने की कोशिश मत करना। अबे ठाकुर साहब ये तो इन्हें आजाद करने से पहले समझाना था। यहाँ देखो जय ने गोली उधर मारी है, लेकिन इस बंदे को पता नहीं क्यों नहाने का शौक हो गया, बिला वजह ही पानी में कूद गया। अबे पहले उस बंदे को मार कर फारिग तो हो जा, पहले ही इस बंदे से बात करने आ रहा है।
गांडू मर्दी चूत तेरी टकटों के सौदागर।
और ये बराबर वाली छत दिख रही है कितनी ऊंची है, वीरू ने यहाँ से नीचे खड़े बंदे को लात पता नहीं कैसे मार दी। यार यहाँ देखो ठाकुर साहब इन डाकुओं के बिल्कुल सामने खड़े हुए हैं, लेकिन इन्हें कोई गोली ही नहीं मार रहा। यार इस बंदे को तो गोली लगी थी और अब ये ओवर एक्टिंग करते करते भूल ही गया कि मुझे गोली लगी थी। यहाँ जे इस बंदे को गोली मार देता है, लेकिन ये तो अभी भी इनके पीछे आ रहा है। और ठाकुर साहब भी इसी बंदे को गोली मार के नीचे गिरा देते हैं, लेकिन ये तो अभी भी इनके पीछे आ रहा है। अबे भाई तू मर क्यों नहीं रहा? <laughs> अबे ये कौन सा खून निकल रहा है? इस बाउली गांड को देखो, इसे सामने खड़ा बंदा ही नजर नहीं आ रहा, हवा में चाकू घुमाए जा रहा है।
क्या गुंडा बनेगा रे तू?
भाई ये ले मेरा हाथ तोड़ दे यार। यार ये दोनों गाना गाते हुए जा रहे हैं, लेकिन पीछे म्यूजिक कैसे बज रहा है? इस सीन में जय और वीरू जेल में हैं, तो जेलर आके कहता है, अरे भाई पर दो दो सिपाही जो यहाँ और यहाँ खड़े थे वो भी चले गए क्या? जो ये दोनों इतनी आराम से डंडी को पिस्तौल बनाकर जेलर को ले गए, जबकि भाई इनको तो कहा भी नहीं था जाने को। और यार यहाँ ठाकुर साहब तो मौजूद ही नहीं है, तो फिर इन्हें ये सीन कैसे याद है जो ये इस सिपाही को बता रहे हैं? और ये सब जेल के कोने कोने को छानने गए थे या फिर कोने कोने में घुसने गए थे कि भाई जे वीरू जेलर को आराम से लेकर जा रहे हैं और अभी तक एक भी सिपाही नजर नहीं आया। और यार बाकी कैदी इनके पीछे पीछे क्यों नहीं आ रहे जेल से भागने के लिए?
दरवाजा खोलो।
अबे तुझे सिर्फ दरवाजा खोलने का बोला था, लेकिन ये तो अंदर भी आ गया। और यार ये दोनों इतनी गर्मी में भी जैकेट पहन के क्यों घूम रहे हैं? ये क्या गुद्दी पे चमाट मारने से ही लेट गया? क्या पुलिसमैन बनेगा रे तू?
हम अपने 1000 रुपए लेने आए हैं।
ये दोनों इससे अपने 1000 रुपए मांगते हैं, लेकिन ये चूतिया 1000 की जगह 2000 दे देता है।
ये देखो 200 के 10 है, गिन लो।
लगता है ये पागल हो गया।
इब्बा इब्बा। यार ये दोनों दोनों सेम बिल्कुल एक जैसे ही कैसे लड़ रहे हैं। इससे देखो अभी लाते इसे लगी ही नहीं है और पहले से ही एक्टिंग शुरू कर दी। और अभी वीरू का पेट नजर आ रहा है, लेकिन नीचे कूदते ही इसके कपड़े तो बिल्कुल सेट हो गए। इब्बा। अबे ये बंदा अपना ही हाथ पकड़कर कर क्या रहा है और वीरू भी नहीं मार रहा है इसको। इसको देखो, इसने बस अपनी लात उठाई है, लेकिन वीरू ने फिर भी कलाबाजी पता नहीं क्यों खा ली।
ऐसी क्या चीज है जो बच्चों को डरा रही है? हमें शेर को डरा के दिखा।
किब्बा किब्बा। ये लात खा के सीधा उड़ता हुआ जा रहा है और सीधा ही गिरा है, लेकिन बेड पे तो ये उल्टा पड़ा हुआ है। इब्बा इब्बा। चलो अगर इससे मुक्का लग भी गया था तो इतना ऊपर क्यों उड़ रहा है भाई? और ये पीछे कोई अलमारी वलमारी नहीं है, बल्कि बस लकड़ी के फट्टे खड़े किए हुए हैं। देखो अंदर भी कुछ नहीं है। और यार ये बंदा वहाँ क्यों सोया पड़ा है? अबे रात को नींद पूरी नहीं की थी क्या जो अभी लड़ने के टाइम तू वहाँ सोया पड़ा है? इस सीन में जे इस बंदे को पीछे उल्टा फेंकता है, लेकिन खिड़की से तो ये सीधा बाहर आ रहा है। इब्बा। इस सीन में ये बंदा वीरू को मारने के लिए कुर्सी उठा रहा है, लेकिन ये कुर्सी तो पहले से ही टूटी हुई है। फिर अपना पूरा घर टुटवाने के बाद ठाकुर साहब इनसे बोलते हैं,
ये मेरे आदमी है, मैं देखना चाहता था अब भी तुम में वही हिम्मत और ताकत है।
अबे अगर हमला ही करवाना था तो बाहर कहीं करवा देते, अपना पूरा घर तुटवाने की क्या जरूरत थी रे बाबा। और इन दोनों का टेस्ट लेने के लिए इतने सारे गुंडे रख लिए ठाकुर साहब ने। अबे इन्हीं गुंडों को जय वीरू के साथ ही भेज देते जब वो गब्बर को मारने जा रहे थे, पर नहीं। जय वीरू रात को ठाकुर साहब की तिजोरी खोलने आते हैं, जो कि वर्ल्ड की सेफेस्ट जगह पर रखी हुई है। I mean दरवाजे के बिल्कुल सामने रखी हुई है और मेन डोर भी एकदम खुला ही छोड़ा हुआ है। अबे पहले जमाने में इतनी रोशनी वाली रात होती थी क्या? इस सीन में वीरू बसंती के लिए आम तोड़ने लगा है, तो जय पहले ही 5-5 गोलियां चला के पिस्तौल को ऐसे अंदर रख लेता है। अबे गोली चलाने से तो पिस्तौल गर्म हो जाती है ना, तो फिर इसका जला नहीं होगा? और पिस्तौल अंदर डाल के ये ठुमके ही लगाए जा रहा है, कहीं गोली ना चल जाए। अबे पिस्तौल तो निकाल दो भैया।
आंखें बंद करके आम दिखाई देता है क्या?
तुमने क्या दोनों आंखें बंद कर ली?
Wait a minute.
अब आंखें बंद कर लो।
अबे जब तू उसे आंखें बंद करने का बोलेगा तो फिर तो वो दोनों ही आंखें बंद करेगी ना।
अब आंखें बंद कर लो।
इस सीन में गब्बर ने तीनों को एक साथ ही गोलियां मारी हैं, लेकिन ये वाला तो इन दोनों से पहले ही सोया हुआ है। यहाँ गब्बर ने होली के दिन गांव पर अटैक कर दिया है और ये बच्ची आराम से भाग रही है और ये भाग भी जाती, लेकिन इस आंटी को पता नहीं क्या चुल मची जो बिला वजह उसको पकड़ के उसके ऊपर ही गिर गई। और गिरी तो गिरी, और तो और उसका पिछवाड़ा भी दिखा दिया। सही गालियां दे रही होगी अभी बड़ी होकर, जब उसकी माँ बताती होगी कि बेटा तू Sholay फिल्म में आई है, और आई भी कैसे है। ये डाकू छोटे बच्चों की तरह बिला वजह वीरू की गोद में क्यों आ रहा है? और इसने अपनी पिस्तौल भी वीरू को दे दी, ये ले मेरी पिस्तौल तू ले ले। अब ये क्या है भाई? यहाँ वीरू ने इसको गोली मारी है और वो वाला फ्री फंड में ही गिर गया। और यही सीन इन्होंने एक बार और लगा दिया दूसरे कैमरा एंगल से।
इस पुलिस वाले को देखो, यहाँ ठाकुर अपने गांव वालों को अपनी कहानी सुना रहा है, लेकिन कहानी में वो बातें भी बताता है कि जहाँ ठाकुर मौजूद ही नहीं था। अरे ठाकुर साहब, आपके हाथ आराम से निकल सकते हैं, तो बिला वजह इतनी घान का जोर क्यों लगाए जा रहे हो? अबे जे, गोली तुझे लगी कहाँ है जो तू ड्रामे कर रहा है?
जनाब भाई साहब सलाम अलैकुम।
सलाम अलैकुम नहीं, अस्सलाम वालेकुम। वीरू बसंती के लिए गाना गा रहा है, लेकिन ये पीछे म्यूजिक कहाँ बज रहा है? और वीरू बसंती के धक्का देने से नहीं गिरा, बल्कि ये यहाँ खड़ा हुआ था, फिर जानबूझकर इस साइकिल वाले पे कूद गया और वीरू इसकी साइकिल उठाकर चलाता हुआ भाग गया और पीछे उस साइकिल वाले का कोई अता पता ही नहीं है। वाह, मतलब यार जे के हाथ पे झूठ माट की ही सही, लेकिन गोली लगी तो थी ना, लेकिन अभी इसके हाथ पर तो कोई गोली का निशान ही नहीं है।
कुछ भी।
इस सीन में वीरू दारू पीकर टंकी पर चढ़ गया सुसाइड करने के लिए, और ये सुसाइड न कर ले तो गांव वालों ने बसंती की माँ को इससे शादी के लिए ही मना लिया। मतलब ये बंदा जुआरी है, शराबी है, ना इसकी फैमिली का पता है, लेकिन ये खुदकुशी ना कर ले इसलिए मौसी ने अपनी बेटी का रिश्ता ही दे दिया। वाह, मतलब मैं भी अपनी छत से कूदने जा रहा हूँ, मैं भी देखता हूँ कि मुझे भी कोई अपनी बेटी का रिश्ता देगा या फिर नहीं।
कुछ भी।
ये बंदा वीरू के ऊपर से टाप रहा है, लेकिन जब कैमरा नीचे से दिखाता है तो ये तो वीरू के ऊपर ही कूद गया। गब्बर ने बसंती का इतना सा हाथ खींचा है और ये वहां जाकर ही लेट गई। बहुत शौक है इसे लेटने का।
शौक है बचपन से।
ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
बसंती इन कुत्तों के सामने मत नाचना।
वीरू ने बसंती को बस एक बार ही मना करा कि इनके सामने मत नाचना, और फिर मना ही नहीं करा। बाद में इसको भी मजा आने लग गया बसंती का डांस देखने में। और गब्बर ने इसे सिर्फ नाचने का बोला था, लेकिन ये तो गाना भी गाने लग गई, वरना तो बिना गाने के सिर्फ इसका डांस देख देख कर हम बोर हो जाते ना, इसलिए। वैसे ही अपनी चप्पलें छोड़कर कहाँ आ गई जो इसे नंगे पैर नाचना पड़ रहा है। फिर नाचते नाचते इसके पैर से ये एशियन पेंट ही निकलना शुरू हो गया।
कौन है ये लोग, कहां से आते हैं?
वाह भाई, यहाँ एक ही बंदे के डर से सबने ही सरेंडर कर दिया। अब ये क्या है भाई, इसको देखो, इसने बिना खोले ही इतनी आराम से अपने हाथों से रस्सियां उतार दी। अबे जब तू इतनी आराम से अपने हाथ निकाल सकता था तो फिर क्यों नहीं निकाले? सबको चूतिया बना रहा था कि मेरे हाथ बंधे हुए हैं। इसके दिमाग में तो बस यही चल रहा होगा, यार कौन अपने हाथ छुड़ाकर इनसे लड़े, सारे मिलके फुटबॉल बना देंगे मेरी। बस यहाँ खड़ा होकर बसंती का डांस एंजॉय करता हूँ। यहाँ देखो, अभी जे पुल पार कर चुका है और वीरू उसकी तरफ आ रहा है, और अब उल्टा वीरू पुल पार कर चुका है और जे उसकी तरफ आ रहा है। अब यार इसने जो गोलियां निकाल निकाल कर अपने पास भरी थी वो जाते वक्त जे को ही दे जाता। इसके पास गोलियां खत्म हो गई थी जब ये बेचारा मर गया। यार जे जब बम पर गोली मारकर उसे फाड़ता है तो ये सस्ते गुंडे वापस क्यों भाग जाते हैं?
जय तू ठीक है ना?
अबे तुझे हालत दिख रही है इसकी, मरने वाला है और इससे पूछ रहा है तू ठीक तो है ना?
जय तू ठीक है ना?
अरे माँ चुदी पर ही है चल।
हाँ, हाँ वीरू, मैं ठीक हूँ।
मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है, मुझे माफ कर दे आप लोग सारे, मुझे छुट्टी दे दे।
फिर मरने के बाद ये जे के हाथ से कॉइन लेता है जिसके दोनों तरफ हेड होता है। तो इसे अब पता चला, जब भी ये टॉस करते थे सिर्फ हेड ही आता था, तब इसे पता क्यों नहीं चला कि यार हर बार हेड ही क्यों आता है। मैं तो समझा था कि ये इसकी आखिरी निशानी समझकर इस कॉइन को अपने पास रखेगा, लेकिन इसने तो,
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
यार यहाँ वीरू इन गुंडों की तरफ आ रहा है और ये इसे गोलियां मारने के बजाय बस इसकी शक्ल देख रहे हैं। उल्टा वीरू ने ही एक को गोली मार दी और ये दूसरा वाला मुड़कर उल्टा भाग रहा है। और अब पीछे से भी वीरू पता नहीं कहाँ से आकर इस दूसरे वाले पर कूद गया और ये तीसरा वाला पता नहीं कहाँ चला गया। अब ये क्या है भाई?
क्या बात है जी, एक्टिंग की बादशाह कसम से।
गब्बर साहब, वीरू थोड़ा नीचे है, अबे इसे एक बंदा ही नजर नहीं आ रहा।
क्या गुंडा बनेगा रे तू?
अबे ये क्या किया इसने? अबे ये भी डंडा पता नहीं कहाँ सर से ऊपर घुमा रहा है। और इस मस्त मलंग को देखो, इससे डंडा टच भी नहीं हुआ फिर भी इसने कलाबाजी खा ली। गब्बर को वाकई नजर नहीं आ रहा, वीरू वहाँ है और ये पता नहीं किसको मारने वहां जा रहा है। फायदा क्या हुआ इतने स्टाइल दिखाकर गब्बर पे कूदा, लेकिन लाते तो फिर भी इसको नहीं लगी। अबे इतना बड़ा बदमाश होकर इस हथकंडे से डर रहा है और जज्बात में लड़ते लड़ते ठाकुर साहब का हाथ ही बाहर निकल आया।
तुम गब्बर को नहीं मारोगे।
ठीक है, समझ गया।
तुम यहाँ गब्बर को पकड़ के मेरे हवाले करने आए हो।
A few moments later.
अबे यार कहाँ फंस गया मैं?
बस हवा निकल गई।
यार यहाँ टक्कर ठाकुर ने कंधे पर मारी है और केचप गब्बर का सर से निकल गया। और अभी ठाकुर गब्बर को मारने वाला है तो एकदम पुलिस आ जाती है।
छोड़ दीजिए इसे, मुजरिम को सजा देना कानून का काम है।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
नहीं मतलब ठाकुर ये दो बंदे हायर करता है गब्बर को पकड़ने के लिए, लेकिन ठाकुर को तो गब्बर की लोकेशन शुरू से ही मालूम है। गब्बर आज भी वही है जहाँ कई साल पहले इसने ठाकुर के हाथ काटे थे, पर फिर भी इसने किसी को उसकी लोकेशन नहीं बताई और ठाकुर पूरी फिल्म में कहता रहा और जब गब्बर को पकड़ा तो इसने गब्बर को फिर से पुलिस के हवाले कर दिया, जबकि गब्बर पहले भी बोल चुका है
तुम गब्बर को नहीं मारोगे।
दुनिया की किसी जेल की दीवार इतनी पक्की नहीं कि गब्बर को 20 साल रोक सके।
और इसके बाद गब्बर ने ठाकुर की पूरी फैमिली को उड़ा दिया था, पर फिर भी ठाकुर साहब ने गब्बर को दोबारा पुलिस के हवाले कर दिया। इस बार गब्बर दोबारा भागा तो अब तो वो ठाकुर की टांगे भी काट देगा। और ये आखिरी वाली लात ठाकुर ने गब्बर के मुंह पर नहीं बल्कि यहाँ कंधे पर मारी थी। इसको देखो, इसका जिगरी दोस्त मर गया और ये यहाँ अपनी महबूबा के मजे ले रहा है। एक मिनट, ये ट्रेन का डब्बा खाली है।
बड़ा हरामी हो बेटा।
वैसे एक सोचने वाली बात है कि ठाकुर साहब धोते कैसे होंगे।